नमस्ते दोस्तों मैं हूँ राहुल चैन आपका हेल्थ एंड विल्नेस कोच आज इस टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे वो है महामाश तेल महामाश में माश का अर्थ होता है उड़त की डाल जो इस तेल का प्रमुग गठक है इसके अलावा इसके अन्य प्रमुग का ठक है तिल का तेल, गाएं का दूद, सेंदानमक, अश्वगंदा, देवदारू, रासना, बलामूल, पलाश, पुननवा, श्वेजीरा, हींग, शतावरिकी जड़, पीपली मूल, दश्मूल, काकुली, जीवनती आदी 38 प्रकार की ज करना है, महामरश तेल का उप्योग, अगर किसी भी पुराने से पुरामे वात रोग है, उनके टीटमेंट में किया जाता है, Secondly, जहां पे भी किसी भी body part में अगर blood का circulation proper नहीं है या blood का coagulation हो गया है, वहां पे भी इसका उपयोग किया जाता है दोस्तों अब बात करते हैं कि कहां कहां इसका उपयोग उपचार के लिए करेंगे तो सबसे पहले इसका उपचार जब भी आप करें तो बाहर उपयोग के लिए करना है यानि कि इसका उपयोग मालिश की तौर पे करना है सबसे बाल करेंगे वात रोग के टीटमेंट के लिए वात रोग यानि कि अगर हम बात करते हैं सर की तो सर में माइगरेन हो रहा है हैडेक हो रहा है वहाँ पे भी लाप करेगा अगर गर्दन में दर्द है जकरन है या गर्दन अकड गई है वहाँ पे इसका उप्योग बहुत अच्छा है कंदों में दर्द रहता है, कंदों में चकड़न हो गई है अगर कमर अकड़ गई है, जकड़ गई है या बहुत लंबे समय से कमर में दर्द है वहाँ पे भी उसका उप्योग बहुती कालगर है साइटिका के रोगों में भी यह बहुती अच्छा काम करता है इन सब के अलावा अगर आपके जोडों में दर्द रहता है यानि कि arthritis की problem है वहाँ पे भी ये बहुत इलाप प्रदान करता है किसी अंग में सुन्दपन होना यानि कि कोई अंग सुन्ध हो जाता है या अगर हमारी मासपेश कमजोर है हड्य कमजोर है वो भी इससे मस्पूध होती है एक बहुत ही important use है इसका वो है पक्षाघाद यानि paralysis के यानि कि पक्षाघाद और paralysis के case में जहां यह जम्मे हुए रक्त को हटाता है और उस एडिया में रक्त की आपूर्ती को पूला करता है यानि कि उस अंग में रक्त का flow बढ़ा देता है जिससे पक्षाघाद यानि कि paralysis इसमें भी बहुत अरा मिलता है दोस्तों इन सब के अलावा अगर आपको बहुत थका नोरी है आप आलसी हो गए है तो आप इसकी full body massage भी इस soil से कर सकते हैं जिससे आपको तरो ताजा feel होगा आप किसी भी massage center में जाते हैं तो महां पर अक्सर full body massage के लिए इस महा माश तेल का इसकी मालिश करने से शरी में हलका बनाता है दोस्तों इसका कोई side effect नहीं है यानि कि आप इसको बिना किसी tension के यूज कर सकते हैं अब जालेंगे इसकी विधी का है यूज करनेगी तो आप इसको 10 से 20 ml की quantity ले सकते हैं और इसको हलका सा कुनगुना कर लीजे हलका सा गरम कर जीजे और जिस भी area पर आपको मालिश करने हैं वहाँ हलके हाथों से मालिश कीजे और उसके बाद एक गरम कपड़े से धक दीजे और दिन में आप इसको 2-3 बार कर सकते हैं जिससे कि आपको अच्छे से अच्छा lap प्राप्त हो लेकिन lap जबी प्राप्त होगा जब आप तेली मालिश के साथ साथ अपना डाइट भी कंट्रोल करते हैं यानि कि आप ऐसे आहा नाले जो शरीर में वात को बढ़ाते हैं जो रियल प्राप्लम का कॉज है दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि माहा माश तेल हमें कैसे प्राप्त होगा तो मार्किट में अलग अलग डि दिस्क्रिपिशन में मैंने इसका लिंक दिया हुआ है आप ऑनलाइन भी इसका पर्चेजिंग कर सकते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा प्रीज मुसको ज़रूर बताईएगा और कॉमेंट सेक्शन में लिखके बताईए कि आपको और कौन सी वीडियो चाहिए या आप किस बारे में और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और आज ही इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू गुडबाई